नमस्कार दोस्तों, कोडिंग दादा में आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम लोग सीखेंगे कि arduino के अंदर जो जो कंपोनेंट्स लगते हैं उनका नाम क्या है और किस प्रकार का कंपोनेंट्स है। हालांकि वो कंपोनेंट्स दूसरे चीज़ पे भी लगते हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादातर arduino पे ही लगाते हैं। तो चलिए पहले से शुरू करते हैं। तो ये जो फर्स्ट आप देख रहे हैं ये एक ड्राइवर है जो कि L two nine eight N है, ठीक है। तो इसमें नाम भी है, देखिए L two nine eight N. तो ये एक मोटर ड्राइवर है, ठीक है। इस पर हम लोग मोटर लगा के बारह वोल्ट का मोटर हम लोग जो arduino है उसका सेंसर से चला सकते हैं, आगे पीछे किसी भी तरफ हम लोग मूविंग कर सकते हैं इस ड्राइवर की वजह से, ठीक है। तो इससे हम लोग प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो उसके बाद देखते हैं हम लोग क्या है। उसके बाद है ये वाला सार्वो मोटर, इसको सार्वो मोटर बोलते हैं। ये एक्चुअली ये हाफ घूमता है, यहाँ से यहाँ तक हाफ घूमेगा, पूरा नहीं घूमेगा, ठीक है। ये हाफ घूमेगा क्योंकि इसके अंदर एक लॉक रहता है, उस लॉक की वजह से ये हाफ घूमता है और उस लॉक को अगर आप तोड़ देंगे तो ये फुल घूमेगा। तो इसका जो वायर है वो तीन वायर है, दो से हम लोग पावर और ग्राउंड देते हैं और एक से डाटा अप डाउन करते हैं। मतलब कितनी डिग्री एंगल घुमाना है, कितना डिग्री से ये चलेगा, सब कुछ इस डाटा की वजह से हम लोग कर सकते हैं। तो ये रहा सर्वो मोटर। अभी हम लोग चलते हैं इको सेंसर। तो ये जो आपने देखा है ये इको सेंसर है, मतलब एक सेंसर से इको साउंड छोड़ते हैं और किसी भी चीज़ पर रुक के वापस आते हैं, गिर के जो ड्रॉप खा के वापस आते हैं तो ये दूसरा वाला सेंस कर लेते हैं कितने दूरी तक ये ड्रॉप खा के आया है, कितनी टाइमिंग लगा है, सब कुछ ये सेंस करके ये arduino में बता देता है। बताने से हमको पता चलता है कितने दूरी पर कौन सा चीज़ लगा हुआ है। तो इसमें से हमने प्रोजेक्ट बनाया था, बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाया है, आप चाहे तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो उसके बाद हम लोग आते हैं, ये जो आप देख रहे हैं एट इंटू एट डिस्प्ले, ठीक है। ये एट इंटू एट डिस्प्ले आप लोग जो देख रहे हैं ये एक्चुअली यहाँ पे एट डिस्प्ले है और यहाँ पे एट डिस्प्ले है, मतलब एट और एट अगर इंटू कर देंगे तो सारे डिस्प्ले का हिसाब आ जाएगा। तो इसमें से हम लोग बहुत सारी चीज़ बना सकते हैं, ठीक है। इसके साथ एक आईसी भी आते हैं, आप इसको खोल के इसको अलग करके सिर्फ डिस्प्ले भी काम कर सकते हैं। तो उसके बाद हम लोग आते हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये गैस सेंसर या स्मोक सेंसर है, मतलब इसमें से हम लोग गैस सेंसर और स्मोक सेंसर हम लोग इससे काम चला सकते हैं। मतलब कहीं पे भी गैस लीकिंग हुआ या फिर किसी ने स्मोक किया है तो ये सेंस करके बोल देता है। इसके साथ कोडिंग के माध्यम से करते हैं। तो अभी देखते हैं ये वाला, ये जो आप देख रहे हैं ये वाईफाई डिवाइस है। हम लोग जो मोबाइल पे वाईफाई यूज़ करते हैं वही वाईफाई, ये वाईफाई का डिवाइस है। इसमें से हम लोग arduino से कोडिंग करके बना सकते हैं वाईफाई डिवाइस। मैं बनाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। और ये जो आप देख रहे हैं ये एनएफसी का है, ठीक है। ये एक जो इसको आरएफआईडी रेडर बोलते हैं, मतलब हम लोग इसके ज़रिए सेंस करने के लिए इसको बनाया गया है। मतलब आप इसका कोडिंग अगर डाल देंगे यहाँ पे, सिर्फ ये यहाँ पे लाएंगे तो ही ये सेंस करेगा, नहीं तो दूसरा कोई सेंस नहीं करेगा। इसके ऊपर मैं वीडियो बनाया था एक चाहे। और ये आप देख रहे हैं फोर इंटू फोर कीपैड, मतलब यहाँ से फोर और यहाँ पे फोर, तो फोर इंटू फोर कीपैड है ये। आप इसके ज़रिए लॉकर वगैरह बहुत कुछ आप इसमें से बना सकते हैं। तो ये रहा कीपैड एक। और ये जो आप देख रहे हैं ये है टीटीएल, मतलब ये एक यूएसबी टीटीएल है। इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी जो माइक्रो कंट्रोलर है उस पर हम लोग कोडिंग डाल सकते हैं कंप्यूटर से। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये जो arduino बोर्ड है इसकी कोई ज़रूरत नहीं होता, सिर्फ ये आईसी में हम लोग arduino बोर्ड के बिना कोडिंग डाल सकते हैं इस इसके ज़रिए, ठीक है। तो अभी हम लोग देखेंगे ये जो आप देख रहे हैं ये ज़्यादातर बैलेंसिंग रोबोट में यूज़ होते हैं। ये इसका नाम है M P U five zero six zero, ठीक है। तो इससे हम लोग बैलेंसिंग रोबोट बनाते हैं, मतलब अगर ये इस तरफ गए जाएगा तो ये सेंस करेगा कि उस तरफ ये मूविंग हुआ है, इस तरफ करेगा तो मूविंग करेगा इस तरफ, तो ये सेंस कर लेते हैं कहाँ पे ये हिला हुआ है, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हैं ये एक्चुअली वाटर सेंसर है, मतलब इसमें से हम लोग वाटर, मिट्टी किसी भी सेंस कर सकते हैं कहीं पे भी, ठीक है। और इसके साथ ये जो सर्किट आते हैं सेंस के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गया है। अभी देखिए ये वाला है, ये ब्लूटूथ, हम लोग जो मोबाइल पे ब्लूटूथ यूज़ करते हैं वही ब्लूटूथ है ये। तो ये ब्लूटूथ हम लोग arduino पे इस्तेमाल करते हैं। इसके ऊपर भी वीडियो है, आप चाहे तो देख सकते हैं चैनल पे। और ये रहा माइक्रो एसडी, मतलब आप माइक्रो एसडी जो बोलते हैं हम लोग जो मोबाइल पे लगाते हैं, इस पर भी लगा के गाना सुन सकते हैं arduino की वजह से, ठीक है। या इसको arduino पे लगाएंगे और कोडिंग करेंगे तो गाना भी सुन सकते हैं, नेक्स्ट प्रीव्यू सब कुछ हम लोग इसके ज़रिए कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा एक। और ये जो आप देख रहे हैं ये वॉइस रिकॉग्नाइजेशन मॉड्यूल है, ये इसका नाम है वॉइस रिकॉग्नाइजेशन मॉड्यूल। ये आपने ज़्यादातर देखा नहीं होगा। ये इसके अंदर एक ऑलरेडी arduino बोर्ड का एक प्रोसेसर लगा हुआ है, सिर्फ आपको इसके अंदर कोडिंग डालना है। डालने के बाद आपका वॉइस ये सेंस कर लेगा और इसके माध्यम से आप किसी भी प्रोग्राम बना सकते हैं, चाहे रोबोट हो चाहे किसी भी प्रोग्राम बना सकते हैं, जिसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना वॉइस, मतलब मेरा वॉइस ये सेंस करेगा, आपका वॉइस सेंस नहीं करेगा। इसके माध्यम से हम लोग बना सकते हैं। ये बहुत ही एक शानदार चीज़ है, मैं इसे बना के दिखाऊंगा आपको। और अभी हम लोग आते हैं ये वाला जॉयस्टिक, ठीक है। ये जॉयस्टिक सभी तरफ मूविंग करते हैं, इस तरह इस तरह किसी भी तरफ मूविंग करके आप लोग इससे कुछ भी बना सकते हैं। तो ये रहा रिले, हम लोग जो नॉर्मल रिले देखते हैं ये वही रिले है, लेकिन इस पर सब कुछ डाला हुआ है ऑलरेडी, सिर्फ आपको इनपुट आउटपुट करना है और इस पर भी इनपुट आउट करना है। करने से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके ज़रिए कोडिंग डाल के हम लोग ज़्यादा वोल्टेज वाला एसी सब कुछ हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं इस रिले के माध्यम से।
तो ये है जो है वॉइस सेंसर, मतलब वॉइस सेंसर मतलब आपका वॉइस सेंस करेगा, लेकिन वॉइस मतलब इसके ज़रिए नहीं, इसके ये जो आपका सिर्फ आपका वॉइस ही सेंस करेगा, लेकिन ये किसी भी वॉइस सेंस कर लेगा, किसी भी आवाज़ सेंस करके आप किसी भी प्रोग्रामिंग बना सकते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं ये एवॉइड है, इसका नाम एवॉइड है, मतलब यहाँ पे एक I R L E D है और I R sensor है, मतलब किसी भी तरफ अगर रुक के उस पर ड्रॉप खा के जो लाइट इस पर गिरेगा तो ही सेंस करेगा ये। इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। और ये जो आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी सेंसर। आप इससे जो टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, ह्यूमिडिटी सेंस कर सकते हैं। मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और इसको हम लोग बोलते हैं रोटरी एनकोडर, मतलब ये जो आप देख रहे हैं वेरिएबल रजिस्टर की तरह ये चारों तरफ सिर्फ घूमेगा ही घूमेगा, ये रुकने की काम ही नहीं करेगा, उल्टा भी घूमेगा घूमेगा, रुकने का काम नहीं करेगा। जो वेरिएबल रजिस्टर हम लोग देखते हैं वो तो रुक जाता है किसी कहीं पे जाके, लेकिन ये पूरा का पूरा घूमेगा, ठीक है। तो ये रोटरी सेंसर है। तो अभी हम लोग आते हैं, ये जो आप देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं डिजिटल टेम्परेचर, मतलब डिजिटल टेम्परेचर ये सेंस करेगा, सेंस करके डिजिटल आउटपुट करेगा ये। तो इसमें से हम लोग डिजिटल आउटपुट ले सकते हैं, एनालॉग भी ले सकते हैं। तो ये हो गया एक। और ये जो आप देखते हैं ये है शॉक, मतलब इस पर साउंड करेगा, इसको हिलाएंगे साउंड करेगा, इसके अंदर एक बॉल रहता है, ये जब भी हिलेगा तो ये सेंस करेगा। इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। और अभी देखिए ये जो आप देख रहे हैं रेड स्विच, मतलब मैग्नेट के ज़रिए ये सेंस करता है, या इसके ऊपर मैग्नेट डालेंगे, इसके सामने अगर मैग्नेट लाएंगे तो ये सेंस करके आपको बोल देगा कि अभी मैग्नेट आया है इसके सामने। तो ये रेड स्विच बोलते हैं इसको। और ये जो आप देख रहे हैं, मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया है इसके ऊपर। तो ये है डिस्प्ले, ठीक है, ये arduino बोर्ड का एक डिस्प्ले है। और इसको arduino के बिना इस डिस्प्ले में कैसे हम लोग लिखेंगे वो भी हमने बताया है आपको। जो मेरा दूसरा चैनल है रोबोटिक्स क्रांति में जाना होगा, उस पर ये बनाया है, जो arduino के बिना सिर्फ स्विच के माध्यम से आप इस पर लिख सकते हैं। तो ये टू इंटू सिक्सटीन डिस्प्ले है, मतलब ऊपर नीचे टू है और सिक्सटीन इनपुट इसमें आएगा। तो ये हो गया डिस्प्ले। और ये है जो arduino, ठीक है, arduino नैनो बोलते हैं इसको। तो ये बहुत ही छोटा है। यहाँ पर एक रीसेट बटन है देखिए, और यहाँ पे जो है यूएसबी पोर्ट है, और पिन सारे पिन है, जितना पिन इसमें है, ये जो आप arduino uno है इसके अंदर उतना पिन ही है, ठीक है। तो ये छोटा है और ये थोड़ा बड़ा है। और ये जो आप देख रहे हैं ये मेगा, ठीक है, इस पर करीबन 53 डिजिटल पिन है। और एनालॉग है करीबन ए फिफ्टीन, मतलब फिफ्टीन एनालॉग पिन है और डिजिटल पिन है फिफ्टी थ्री, मतलब आप लोग इसके अंदर मिलेगा आपको सिर्फ थर्टीन और यहाँ पे फिफ्टी थ्री और एनालॉग मिलेगा आपको सिर्फ ए फाइव, मतलब पाँच एनालॉग मिलेगा। और यहाँ पे एनालॉग देखिए कितना है, टोटल फिफ्टीन एनालॉग है, डिजिटल भी बहुत सारे, मतलब ये बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट के लिए बहुत सारी पुर्जे लगाने के लिए ये मेगा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो हो गया जो है arduino का सेंसर वगैरह। और ये जो आप बॉक्स देख रहे हैं इसमें बहुत सारे सेंसर है, arduino का भी है, मतलब इसमें arduino का नाम दिया है लेकिन आप दूसरी चीज़ों भी, भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारी पुर्जे आप इसको इस पर मिलेगा, आप इसको खोलेंगे तो इसका जो सेंसर है ये नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको खरीद सकते हैं। इस पर टोटल थर्टी वन सेंसर इसमें है टोटल। तो इसमें बहुत सारे जैसे कि देखिए जॉयस्टिक है, रिले है, big sound, small sound, tracking, avoid, flame, liner hole, touch, digital temperature buzzer, उसके बाद देखिए positive buzzer, R G B L E D मतलब red green blue L E D, और S M D R G B मतलब छोटा सा R G B red green blue अलग अलग कलर का है, two colour L E D, two colour red switch, mini read, उसके बाद heart beat, seven colour flash, उसके बाद laser emit, button, shock, rotary, light cup, बहुत सारी चीज़ यहाँ पे है, ठीक है। आप इसको खरीद सकते हैं, बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट है, इसके साथ बहुत बढ़िया एक बॉक्स भी देते हैं। तो I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर
चैनल को अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Thanks for watching.